केंद्र से मांग बड़ी कबर आ रही है इस स्कीम को लेकर सरकार इस योजना पर करेप उनरविचार ललन सिंग का ये बयान है केंद्र सरकार को युवाओं को करना चाहिए आश्वस ये जेडियू के अध्यक्ष ललन सिंग ने बयान दिया है इस नई स्कीम को लेकर जो अगनी पत योजना केंद्र सरकार लेकर आई है सेना में भरती को लेकर और इसको लेकर पूरे देश के कई हिस्सों में बवाल शिड़ गया है खास्तोर पर बिहार में कई जिलों में इसको लेकर बवाल चल रहा है ऐसे में कई ट्रेनों को रद कर दिया गया है लोग परेशान है और ऐसे में अब इस पर राजनीती भी शुरू है केंद्र से ये मांग की है जडियो एध्यक्ष दलन सेंगे सुनिए इस बयार केंद्र सरकार द्वारा अगनी पत योजना लागू करने की घोशना के साथ के साथ साथ इस पर पुनर्विचार करना चाहिए अथवा अगर यह संभव नहीं हो तो चात्रों और मौजवानों को आस्वस्त करना चाहिए कि इसके बावजूद उनके भविस्व पर इसका कोई प्रतिकूल असर नहीं होगा है चल्व एक और बडी कबर सामने आ रही है अगनी पतियोजना को लेकर बिहार में बवाल जारी है आपको बता दें अगनी पतियोजना को लेकर हो रहे बवाल की पीचे-डी जिलो और का बयान उपत्रव्यों के खिलाऐ की जा रही है कारवाई बड़ी गबर आपको बता रहे हैं अब तक दो दर्जन से अधिक प्रदर्शन कारियों पर फाई यार दर्च किया जा चुका है तो बड़ी गबर सेगडू अब द्रव्यू की पैचान कर रूए कि रफ्तारी संजे सिंग का बयान है सरकारी संपती को रुक्सान पहुचाने की एडीजी ने की अपील अगनीपत योजना को लेकर हो रहा है प्रदर्शन पर बोले एडीजी लॉएंड ओडर चले और हगनीपत योजना को लेकर बिहार में बवाल जारी है इस बीच आक्रोशित चात्रों के समर्थन में महागडबंधन अब उतर गया है तो अगनीपत योजना से योजना सडकों पर आ जाएंगा ऐसा कहना है जग्दन अन्सिंग आपको बता दे आग्रोशित चात्रों के समर्थन में महागडबंधन अब उतर गया है महागडबंधन ने शनिवार को बिहार बंद का अवान किया है आरजडी के प्रदेश अद्यक जग्दन अन्सिंग ने कहा है कि अगनीपती